अगर आपने अभी तक किस चेलन को सब्सक्राइब ने किया तो चलती से कर दिजिए मैं आपके लिए ऐसे ही टेस्टिंग वीडियो लाता रहूँगा आज मैं आपको बता हूँगा BDV TAS कहसे करते हैं! Breakdown Voltage Test of Translator Oil हमारी पास है कंटेनर है एक टिस्टिंग की साथ ही आता है इसमें दो इलेफटोर्ड है, एक इस साइट से एक इस साइट से और भी इसमें दो गैप है 2.5 mm है इस बोटल में टांशन ओएल सेंपल है, टांशन ओएल सेंपल कैसे लेते हैं पिछले वीडियो में दिखा रहते हैं, अगर आपने वीडियो देखा नहीं है तो जाहिए दिस्क्रिशन में उसका लिंक है फर्स्ट इस कंटेनर को अच्छे से क्लिन करना है जिस ओयल से क्लिश करने वाले उसी ओयल से क्लिश करना है झाल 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 इसी स्केल के एक साइट 2.5 mm और एक साइट 2.4 mm और इस दोनों इलेक्ट्रोड के बीच में 2.5 mm की कैब होना चाहिए झाल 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 ये कंटेनर अच्छे से क्लीन होगा अब हम लोग फाइनल वाइल ले लेंगे तोड़ा फास करते हैं वीडियो को स्सक्राश झाल कृट्र झाल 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 पाव रल झाल बीज़ रखिर उन्हें लेखे गाइज इस इलेक्ट्रोट के डिस्टेंस 2.5 mm है में कि एको बनागः आ Millennium Flash में पिस्तुप्पी आ सिलेक्ट्रोट के ही했다 कि राओ पोल्ग झाल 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 six time test होता है तो भीडू रही जुग एग दो रवा सकत है झाली दो झाली अटो ठाइल ब्रेकडाउन मॉल्टि स्टेजड वैलू यह एक्सेप्टिबल रिमिट क्या है यह डिपेंड करता है कि पूपर के रेटिंग के 50 के भी मिनिमाम डायलेक्टिक रिस्टेज होता है मतलब उसके उड़कर के वैलू अच्छी मने जाती है उसके अदर नीचे आता है तो आपको वाइल फीट असन करने के ज़गत तो शिक्स टाइम बीडिवे टेस्ट हुआ है उसके बाद एवरेज वैलू 57.9 के भी अच्छी है तक्यू अच्छी है ट्रप्ड़ूची है ट्रप्ड़ूची को मतलब लाद है